भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, आज प्रातर मैं बैंगलूरू में था, सुबह बहुत जल्दी पहुंचा था, अर्ता है किया था की, भारत में जा करके, देश को इतनी बड़ी सिद्धी दिलाने वाले वज्ञानीकों के दर्शन करूँ, और इसने मैं सुबह सुबह बहाँ चला गया, लेके बहाँ जनता जनारदन ने, सुबह से ही, सुर्योदय से भी पहले, हाथ में तिरंगा लेकर के, चंद्रयान की सफलता का, जिस प्रकार का, उत्सव मुनाया, वो बहुती प्रेरियत करना बर रहा था, और अभी कड़ी धूप में, सुरज बराबर तप रहा है, और इस महिने की धूप तो, चंब्री को भी चीर देती है, अईसी कड़ी धूप में, आप सब का यहां आना, और चंद्रयान की सफलता को, सेलिब्रेट करना, और मुझे भी सेलिब्रेशन में, हिस्सेदार बनने का सवफागे मिले, ये भी मेरा सवफाग गिया है, और मैं इसके लिए, आप सब का अभिनादन करता हूँ, आज जब मैं इस्तरों पर सुबे पहुचा था, तो चंद्रयान द्वारा जो तश्वीरे ली गई थी, उन तश्वीरों को पहली बार, रिलीज करने का भी मुझे सवफागे मिला, शायद अब तो आपने भी टीवी पर वो तश्वीरे देखी होगी, वो खुब्सूरत तश्वीर हैं, अपने आप में एक बहुत बड़ी, वैज्ञानिक सभलता की एक जीती जाकती तस्वीर हमारे सामने प्रस्तूत हुई, आम तोर पर एक प्रंपरा है दुनिया में, एक नाम दिया गया और नाम दिया है शिव शक्ती, और जब शिव की बात होती है तो शुभम होता है, और शक्ती की बात होती है, तो मेरे देश की नारी शक्ती की बात होती है, जब शिव की बात होती है तो हिमालय याद आता है, और शक्ती की बात होती है तो कन्या कुमारी याद आता है, हिमाले से कन्या कुमारी तक कि इस भावना को उस पॉइंट में प्रतिमिम्बित करने के लिए इसका नाम शीवशक्तिताई किया है इसके साथ ही दोजार उन्नीस में चंद्रयान टू उस समय नाम रखने की चर्चा मेरे सामने आई थी लेकिन मन त्यार नहीं था भीतर ही भीतर मन ने संक्रप्र कर लिया था कि पॉइंट टू को भी नाम तब मिले गया जब हम सच्चे अर्थ में हमारी यात्रा में सफल होंगे और चंद्रयान तीन में सफल हो गए तो आज चंद्रयान दो का जो पॉइंट था उसका भी नाम करण किया और उस पॉइंट का नाम रखा है तिरंगा हर संकटों से जूजने का सामर्थ तिरंगा देता है हर सपने को साकार करने की प्रेरणा तिरंगे देता है और इसलिए दो में विफलता मिली तीन में सफलता मिली तो प्रेरणा बन गई तिरंगा और इसलिए जो पॉइंट तू चंद्रयान तू जो पॉइंट के रुपे अब तिरंगा के रुप में जाना जाएगा और भी एक महत्वपून बात आज शुबे मैंने कही है 23 अगस्त भारत की वैज्यानिक विकास यात्रा में एक मिल का पत्थर है और इसलिए हर वर्ष भारत 23 अगस्त को नेशनल स्पेस डे के रुप में मनाएगा साथियों मैं पेछले दिनों ब्रिक समीट के लिए साउथ आफरिका में था इस बार साउथ आफरिका के ब्रिक समीट के साथ साथ पूरे आफरिका को भी बाहन निमंत्रित किया गया था और ब्रिक समीट में मैंने देखा शाहिजी दुनिया का कोई व्यक्ति हो जितने चंद्रयान की बात न की हो बधाई न दिवो और जो बधाईया मुझे वहां मिली है वो आते ही मैंने सब वग्यानिकों के सामने उनको सुप्रत कर दी है और आप सबको भी सुप्रत कर रहा हूं कि पूरे विश्वने बधाईया भेजी है साथियों हर कोई ये जानने का प्रयास करता था चंद्रयान की यात्रा के सबन्द में ये काल जयु उप्लब्दी के सबन्द में और नया भारत नए सपने नए संकल्प और नए सिद्धी एक के बाद एक दुनिया के इंदर एक नया प्रभाव अपना भारत के तिरंग का सामर्थ अपने सफलताओं के अधार पर एक्टिमेंट्स के अधार पर अध्दुनिया अनुभव भी कर रही है स्विकार भी कर रही है और सम्मान भी दे रही है साथियों ब्रिक्ट समीट के बाद मेरा ग्रीश जाना हुआ चालिस साल बीट गए भारत के किसी प्रधान मंत्री ने ग्रीश की आत्रा नहीं की थी मेरा सवभाग्य है कि बहुत सेरे काम जो छूड़ जाते हैं मुझे ही करने होते हैं ग्रीश में भी जिस प्रकार से भारत का मान सम्मान भारत का सामर्त और ग्रीश को लगता है कि भारत और ग्रीश की दोस्ती ग्रीश एक प्रगार से यूरोप का प्रवेश्द्वार मनेगा और भारत और ग्रीश की दोस्ती बारत और यूरोपियन यूनियन के रिस्टों को मजबूती देने का एक बहुत बड़ा माद्यम बनेगा साथियों आने वाले दिनों में कुछ दाईत्व हमारे भी है वज्यानिकों ने हमारा काम किया है सेटलाइट हो चद्रयान की आत्रा हो सामान या मानवी के जीवन बें इसका बहुत बड़ा प्रभाव होता है और इसलिए इस बार मेरे देश की हुआ शक्ति को विज्ञान के प्रति रूची बढ़े टेक्नोलोजी के प्रति रूची बढ़े हमें इस बात को आगे ले जाना है के लिए गुड़ गवर्णन्स के लिए लास्ट माइल डिलिवरी के लिए सामान्य मानवी की जिन्दगी में सुधार के लिए ये स्पेस साइंस कैसे काम आ सकता है ये सेटलाइट कैसे काम आ सकते हैं ये हमारी यात्रा कैसे उप्योगी हो सकती है उसको हमें आगे बढ़ाना है और इसलिए मैंने सरकार के सभी विभागों को सुचीत कर रहा हूँ कि वे अपने अपने विभाग में जो जन्द सामान्य से जुड़े काम है उन कामों में स्पेस साइंस का स्पेस टेक्नोलोजी का सेटेलाइट के सामर्थका डिलीवरे में कैसे उप्योग करें क्वीक रिस्पोंस में कैसे उप्योग करें ट्रांसपरंसी में कैसे उप्योग करें परफेक्शन में कैसे उप्योग करें उन सारे बातों की और वो अपनी समस्याओं को खोचके निकाले और मैं देश के नवजवानों को आने वाले दिनों में हैके थोन और्गनाईज करना चाहता हूँ पिछले दिनों कई हैके थोन में देश के लाखों विद्यारती 30-40-40 गंटे नॉन स्टॉप काम करके बढ़िया बढ़िया आइडिया दिये हैं और उसमें से एक वातावन पैदा हुआ है मैं आने वाले दिनों में ऐसे हैके थोन की बड़ी स्रंखला चलाना चाहता हूँ ताकि देश का जो यंग माइंड है यंग टेलेंड है और ज़र जन्जामान्य की मुसीबते हैं इसके सॉलुशन के लिए स्पेस साइंस से टेकनलोजी उसका उपयोग करें उस दिशा में हम काम करेंगे इसके साथ साथ हमें नई पीडी को भी विज्ञान की तरफ आकरसित करना है 21 सदी टेकनलोजी डिवन है और दुनिया में वही देश आगे बढ़ने वाला है जिसके साइंस और टेकनलोजी में महारत होगी और इसलिए समय की मांग है कि 2047 में हमारे देश को विख्षित भारत बनाने के सपने को पार करने के लिए हमें साइंस और टेकनलोजी की रापर और अधिक मजबूती से आगे बढ़ना है हमारी नई पीडी को बच्पन से ही साइंटिफिक टेमपर के साथ आगे बढ़ने के लिए तयार करना है और इसलिए यह जो बड़ी सफलता मिली है यह जो उमंग है उत्सा है उसको अब शक्ति में चैनलाइज करना है और शक्ति में चैनलाइज करने के लिए माई गौपर एक सितंबर से एक ट्वीज कॉंपिडिशन आरंभ होगी ताकि हमारे नवजान छोटे छोटे सवाल जब आप देखेंगे तो उनकी दीरे दीरे उसमें रूची बनेगी और जो नई एग्जुकेशन पॉलिसी है उसने साइन्स और टेक्नोलोजी के लिए बहुत भरपूर व्यवस्ता करके रखी हुई है हमारी नई शिक्षानिती इसको बहुत अधिक बल देने वाले शिक्षानिती है और उसमें जाने के लिए एक रास्ता बनेगा हमारा पीच कॉम्पिडिशन मैं आज यहां से देश के नौजवानों को मेरे देश के विद्यार्थियों को और हर स्कूल को मैं कहूंगा के स्कूल का एक कारकम बने कि यह चंद्रियान से जुड़ी हुई जो क्वीच कॉम्पिडिशन है उस क्वीज कंपेडिशन में बढ़ चट कर गए हिस्सा ले देश के करोडो करोडो युवा इसका हिस्सा बने और हम इसको आगे ले जाएं मैं समझता हूँ ये बहुत बढ़ा पन्नाम देगा आज मेरे सामने आप सब आए हैं तो और भी एक बात की और मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ विश्व की भारत के प्रती एक बहुत जिग्यासा बड़ी है आकर्षन बढ़ा है विश्वास बढ़ा है लेकिन इन सब के बावजुद भी कुछ मौके होते हैं जब उसे इन चीजों की अनुभूती होनी चाहिए हम सब के सामने ततकान एक आउसर आने वाला है और खास करके दिल्ली वास्यों के लिए आउसर आने वाला है और वो है जी ट्वेंटी समीट एक प्रकार का विश्व का बहुत बड़ा निर्णायक नित्रुत्व ये हमारी दिल्ली की धर्ती पर होगा हिंदुस्तान में होगा पूरा भारत ये अजमान है लेकिन महमान तो दिल्ली आने वाले हैं जी ट्वेंटी की मेजवानी पूरा देश मेजवान है लेकिन ज्यादा से ज्यादा जिम्मेवारी मेरे दिल्ली के भाईयों बहनों की है मेरे दिल्ली के नागरिकों की है और इसलिए देश की साख पर रती भरवी आच ना आए ये हमारे दिल्ली को करके दिखाना है देश की आन बान शान का जंडा उचा करने का सवबागया मेरे दिल्ली के भाईयों बहनों के पास है और इतनी बड़ी मात्रा में विश्व से महमान आते हैं तो अस्विदा तो होती ही होती है अपने घर में भी अगर पांच साथ महमान आ जाए तो घर के लोग मुख्य सोफा पर नहीं बैठते अगल वाली छोटी सी चैर पर बैठ जाते हैं क्योंकि महमान को जगा देते हैं हमारे हाँ भी अतित्री देवो भवा के हमारे सावस्कार है हमारी तरफ से जितना ज़्यादा मान सम्मान स्वागत हम दुनिया को देंगे वो सम्मान अपना बढ़ाने वाले हैं हमारा गवरो बढ़ाने वाले हैं हमारी सांख बढ़ाने वाले है और इसलिए सितंबर में पांच तारिक से लेकर के पंदरा तारिक तक बहुत सारी गतिवीदिया यहां रहेगी मैं दिल्ली वालिशों से आने वाले दिनों में जो असुविदा होने वाली है उसकी शमायादना आज ही कर लेता हूँ हमें थोड़ी तकलीफ होगी थोड़ी असुविदा होगी ट्राफिक के सारी विवस्ताय बदल जाएगी बहुत जगा पे हमें जाने से रोका जाएगा लेकिन कुछ चीज़ें आवश्यक होती है और हम तो जानते हैं परिवार में अगर शादी भी होती है न तो घर के हर लोग कहते हैं अगर ना खुन काटते थे में थोड़ा था अगर खुन निकल गया हो तो भी लोग अरे भैस हमालो घर में अवसर है कुछ चोट नहीं लगनी चाहिए कुछ बुरा नहीं होना चाहिए तो यह अपना बड़ा अवसर है एक परिवार के नाते यह सारे महमान हमारे हैं हमें हम सब के प्रयासों से यह हमारा जी 20 समीट शांदार हो रंग बिरंगा हो हमारा पूरा दिल्ली रंग राग से बढ़ा हुआ हो यह काम दिल्ली के मेरे नागरीक भाई बहन करके दिखाएंगे यह मेरा पूरा विश्वास है मेरे प्यारे भाईयों बहनों मेरे परिवार जनों कुछ ही दिर के बाद रक्षा बंदन का परवा रहा है बहन भाई को राखी बांती है और हम तो कहते हैं चांदा मामा बच्पन से ही पढ़ाये जाता है चांदा मामा हमें बच्पन से जिखाये जाता है धर्ती मा धर्ती मा है चांदा मामा है मतलब कि हमारी धर्ती मा चांदा मामा की बहन है और इस राखी का त्योहार ये धर्ती मा ये ल्यूनर को राखी के रुप में बेज करके चंदा मामा के साथ राखी का त्योहार मनाने जा रही है आर इते लिए हम भी ऐसा राखी का शांदार त्योहार मनाएं ऐसा भाई चारा का ऐसा बंदूत्व का ऐसा प्यार का वातावन बनाएं कि G20 समीट में भी चारों तरफ ये बंदूत्व ये भाई चारा ये प्यार ये हमारी संस्कृती हमारी परंपरा का दुनिया को परिचा कराएं मुझे भी स्वास है कि आने वाले त्योहार शांदार होंगे और सितंबर महिना हमारे लिए अनेक रुप से विश्मबै फिर से एक बार इस बार वग्यानिकों ने चंद्रियान की सफलता से जो जंड़ा गाड़ा है हम दिल्ली वासी जी ट्वेंटी की महमान नवाजी अद्भूत करके उस जंड़े को नए ताकत दे देंगे ऐसा मेरा पुरा विश्वास है मेरी आप सब को इतनी धूप में हाँ करके इस हमारे वग्यानिकों के महुत्सों को सामोई गृप से मनाने के लिए तिरंगे को लहराने के लिए बहुत बहुत बदाई देता हूँ बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद